नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में और सभी व्यूअर्स का एक बार फिर हार्दिक हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करते चलें, लगातार लेटेस्ट अपडेट आ रही हैं विश्वविद्यालय से संबंधित, शिक्षा विभाग से संबंधित, शिक्षक भर्ती से संबंधित, तो कंटिन्यू जानकारी आप लोगों को मिलती रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में ही बेल आइकॉन पर प्रेस जरूर करें, शेयर भी करें वीडियो को और यदि पसंद आता है तो लाइक करें। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम यूजीसी यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा कुछ नए कोर्सेज प्रारंभ किए गए हैं, उसके संबंध में चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों आज का जो वीडियो है बहुत ही इंफॉर्मेटिव है और मुख्यतः विद्यार्थियों पर आधारित है, चाहे वह टेक्निकल हो या फिर नॉन टेक्निकल हो, सभी के लिए यूजीसी ने अपने सिलेबस में और अपने नियम और निर्देशों में काफ़ी कुछ परिवर्तन किया है। 123 नए कोर्स प्रारंभ किए हैं पीजी और यूजी के अभ्यर्थी के लिए। साथ में ही स्कॉलरशिप के संबंध में भी काफ़ी कुछ नियमों को परिवर्तन किया गया है और सुविधाओं की बात उन्होंने की है जो टेक्निकल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए और नॉन टेक्निकल स्टूडेंट्स हैं उन सभी के लिए। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है। हालाँकि यदि आपको इसकी पूरी कंप्लीट जानकारी चाहिए आवेदन के संबंध में तो आप यूजीसी की वेबसाइट पर इसको सर्च कर सकते हैं और ये वीडियो चूंकि इंफॉर्मेटिव है इसलिए आपको काफ़ी कुछ जानकारी इसमें मिल जाएगी कि किस प्रकार से जो है कोर्स नए बनाए गए हैं, क्या उनकी कंडीशन रहेगी और उनमें प्रवेश किस प्रकार से दिया जाएगा। साथ ही स्कॉलरशिप के बारे में भी हम काफ़ी कुछ इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आइए चलते हैं न्यूज़ की ओर। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं स्कॉलरशिप के संबंध में। तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी ने पीजी के छात्रों को लेकर एक बड़ा ऐलान किया है, जिसके मुताबिक अब पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि पीजी करने वाले सभी छात्रों को एक हजार रुपए की स्कॉलरशिप दी जाएगी। यह योजना समाज के वंचित वर्ग के अभ्यर्थियों की सामाजिक पृष्ठभूमि को ध्यान में रखते हुए शुरू की गई। मीडिया रिपोर्ट की यदि बात करें तो इस योजना का लाभ विश्वविद्यालय, कॉलेज, इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी, प्रबंधन, फार्मेसी और मेडिकल सहित अन्य कोर्सेज के छात्र उठा सकते हैं। अब आवेदन कौन कर सकता है? तो दोस्तों यूजीसी की इस स्कॉलरशिप के लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के छात्र स्कॉलरशिप के लिए आवेदन कर सकते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार एमई या एमटेक यानी कि जो टेक्निकल स्टूडेंट्स होते हैं इंजीनियरिंग के, उनके तहत पीजी छात्रवृत्ति के पुरस्कार के लिए चयनित होने वाले अभ्यर्थियों को सात हजार आठ सौ रुपये की स्कॉलरशिप प्रतिमाह दी जाएगी। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की इस योजना का लाभ उठाने के लिए अभ्यर्थियों को किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी, कॉलेज या फिर संस्थान में नामांकित होना चाहिए। हालाँकि पत्राचार्य दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से व्यावसायिक विषयों में पीजी करने वाले छात्रों को इस योजना के लिए योग्य नहीं माना जाएगा। दोस्तों ध्यान से सुनना इसको कि जो ओपन वाले यूनिवर्सिटी वाले हैं और जो दूरस्थ शिक्षा से संबंधित हैं वो इसके पात्र नहीं होंगे और सिर्फ दो या तीन साल तक ही मिलेगी स्कॉलरशिप। तो यूजीसी की तरफ से किसी भी छात्र को योजना का लाभ दो या तीन वर्ष के लिए ही दिया जाएगा। इससे ज़्यादा के समय या फिर फेल होने पर छात्रों को इस योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा। अब दोस्तों, इसके संबंध में पूरी डिटेल आप यूजीसी की वेबसाइट पर देख सकते हैं और ये जानकारी केवल आपकी इंफॉर्मेशन के लिए थी। चलिए अब जानते हैं हम उन 123 कोर्सेज के बारे में जो कि यूजीसी के द्वारा स्टार्ट किए गए हैं अभ्यर्थियों के लिए, विभिन्न विद्यार्थियों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए। तो दोस्तों, इसमें है कि विश्वविद्यालयों को कोरोना के बाद भी ऑनलाइन पढ़ाने की अनुमति और यूजीसी शुरू करने जा रहा है 123 ऑनलाइन कोर्सेज। आइए थोड़ा सा और जानते हैं कि कौन-कौन कैंडिडेट्स इस के आवेदन के लिए पात्र रहने वाले हैं। तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने देश भर के विभिन्न केंद्रीय और अन्य विश्वविद्यालयों के लिए ज़्यादा लचीले नियम बनाए हैं। इनके तहत नियमित विश्वविद्यालयों को कोरोना महामारी के बाद भी ऑनलाइन कोर्स चलाने और अन्य महत्वपूर्ण पाठ्यक्रमों को दूरस्थ शिक्षा के जरिए संचालित करने की अनुमति होगी। यूजीसी ने 123 विभिन्न ऑनलाइन पाठ्यक्रमों को शुरू करने का फैसला किया है। इनमें से 40 पाठ्यक्रम स्नातकोत्तर यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन पीजी छात्रों के लिए और तेरासी एट्टी थ्री स्नातक छात्रों के लिए होगी और देश भर के छात्र इन पाठ्यक्रमों को कर सकेंगे। अब दोस्तों, इसके लिए यूजीसी की वेबसाइट आपको देखना पड़ेगी, वहां पर कुछ प्लेटफॉर्म है, उनके आधार पर यह होगा। तो ये प्लेटफॉर्म स्वयं या study webs of active learning for young aspiring minds के जरिए आवेदन करना होगा और इन पाठ्यक्रमों का पूरा विवरण और पात्रता की जो भी शर्तें हैं वो सभी आप लोगों को यूजीसी की वेबसाइट से मिल जाएगी, वहां से आप इसको ले सकते हैं। अब यूजीसी के चेयरमैन डीपी सिंह ने कहा कि डिजिटल प्लेटफॉर्म पर पाठ्यक्रमों को उपलब्ध कराने के लिए कई कदम उठाए गए हैं, कई स्टेप्स उठाए गए हैं। इस संदर्भ में उन्होंने स्वयं स्वयं प्रभा नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी यानी कि एनएडी और अन्य डिजिटल प्लेटफॉर्म्स का जिक्र किया है। श्री सिंह ने कहा कि यूजीसी की पहल के तहत विद्यार्थियों को ऑनलाइन शिक्षा की मुख्य धारा में लाया गया है और यूजीसी के मुताबिक स्वयं के ऑनलाइन पाठ्यक्रमों की परीक्षाएं भी कराई जाएंगी। विभिन्न विश्वविद्यालयों के कुलपतियों को यह सुनिश्चित करना होगा कि इन परीक्षाओं के आयोजन की प्रक्रिया अगस्त के आखिर तक शुरू हो। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए देश के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर इन परीक्षाओं का आयोजन करेगी। तो दोस्तों, इसके लिए जो एजेंसी है, जैसा कि पहले भी चल रहा था कि एनटीए एग्जाम का आयोजन करवाएगी, कुछ भर्ती परीक्षाएं भी होंगी जैसे कि रेलवे वगैरह की हुई, तो उनका भी आयोजन ये एनटीए करवाएगा। और जनवरी अप्रैल 2021 सेमेस्टर के विभिन्न गैर तकनीकी स्नातक एवं स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों के लिए परीक्षाओं का आयोजन ये एनटीए करेगी। स्वयं के जरिए परीक्षाओं के आयोजन के संबंध में यूजीसी ने सभी विश्वविद्यालयों और कॉलेजों को नोटिस भी भेजा है। स्वयं देश भर के सभी छात्रों, काम कर रहे पेशेवर, जीवन भर पढ़ने के इच्छुक लोगों और अन्य लोगों को गैर तकनीकी यानी कि नॉन टेक्निकल परास्नातक एवं स्नातक पाठ्यक्रम उपलब्ध कराता है, जिसके अलावा यूजीसी क्षेत्रीय भाषाओं के इस्तेमाल को भी बढ़ावा देता है। और दोस्तों इसके आगे है कि तकनीकी पाठ्यक्रमों को यानी कि जो टेक्निकल अभ्यर्थी हैं और टेक्नोलॉजी से जुड़े जो पाठ्यक्रम हैं, सिलेबस हैं, उनको भी विभिन्न क्षेत्रीय भाषाओं में अनुमति देकर वह भाषाई बाधाओं को खत्म करेगा और इस दिशा में उसने कई कदम भी उठाए हैं। तो दोस्तों ये दो जानकारियां थी यूजीसी के संबंध में। एक तो थी कि 123 पाठ्यक्रम नए चलाए गए हैं जो कि आगे आने वाले समय में एक व्यावसायिक रूप में डेवलप होंगे और विद्यार्थियों को निश्चित रूप से जॉब में आसानी रहेगी इनको करने के बाद में। और दूसरा है दोस्तों स्कॉलरशिप, जो गरीब अभ्यर्थी हैं, अनुसूचित जाति जनजाति के हैं, उनको स्कॉलरशिप दिए जाएगी, जिसमें कि टेक्निकल और नॉन टेक्निकल के लिए अलग-अलग अमाउंट होगा स्कॉलरशिप के। तो दोस्तों मैं समझता हूं कि ये जानकारी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव सभी को लगी होगी। तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब तो कर ही लें ऐसी जानकारी के लिए, और जो भी विद्यार्थी हैं आपके साथ वाले हैं उनको आप ये जानकारी जरूर दे दें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।